हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
जनहित से जुड़ी समस्याओं का तत्परता के साथ किया जाएगा समाधान, CM hemant soren. जेएमएम का चौवालीसवां स्थापना दिवस उपराजधानी दुमका के गांधी मैदान में गुरुवार को मनाया गया। इसके लिए दिमोस गुरु शिबू सोरेन और CM hemant soren दुमका पहुंचे। इस दौरान उनके आवास पर मिलने पहुंचे लोगों से सीएम ने कहा कि जनहित से जुड़ी समस्याओं का तत्परता के साथ समाधान करना सरकार की प्राथमिकता है। मेरी हमेशा कोशिश होती है कि जनता से मुलाकात और सीधा संवाद कर उनकी परेशानियों को समझे ताकि उसके निराकरण की दिशा में पहल की जा सके। इस मौके पर लोगों ने अपनी समस्याओं से मुख्यमंत्री को अवगत कराया। मुख्यमंत्री ने लोगों को भरोसा दिलाया है कि आपने यहाँ जो समस्याएं रखी है उसके शीघ्र निराकरण की दिशा में सभी आवश्यक कदम उठाए जाएंगे। मारांग बुरु आदिवासियों को वापस नहीं किया तो पूर्वी भारत में होगा चक्का जाम, सालखन मुर्मू। देश में विकास के नाम पर भाजपा वोट बटोर रही है, लेकिन इनका डंका झारखंड में आकर फुस हो जाता है। इसका मुख्य कारण है कि केंद्र की मोदी सरकार के यहाँ के आदिवासियों के उत्थान के लिए कोई एजेंडा नहीं है। ये बातें आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष सालखन मुर्मू ने गुरुवार को जिला मुख्यालय स्थित परिसदन में पत्रकार सम्मेलन कर कही। उन्होंने कहा कि सोरेन परिवार 1932 का खतियान का हौवा बनाकर जनता को बेवकूफ बना रही है। उन्होंने कहा कि आदिवासी सेंगेल अभियान मारांग बुरु को बचाने, सरना कोड को लागू करने, स्थानीय नीति को लागू करने, पलायन कर गए आदिवासियों एवं मूलवासियों को जमीन देने, रोजगार मुहैया कराने सहित अन्य कई मांगों को लेकर 11 फरवरी से अनिश्चितकालीन रेल रोको चक्का जाम करने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि पारसनाथ पहाड़ ही नहीं बल्कि देश के सभी पहाड़ पर्वतों को आदिवासियों को सौंपे, नहीं तो हमारा आंदोलन जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि मारांग बुरु पर आदिवासियों का अधिकार है, न कि जैनियों का। Ramgarh upchunav आजसू आज करेगा उम्मीदवार की घोषणा। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर आजसू आज यानी 3 फरवरी को अपने उम्मीदवार की घोषणा करेगा। गुरुवार को आजसू पार्टी के संसदीय बोर्ड की बैठक में यह निर्णय लिया गया। आजसू के अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में निर्णय लिया गया है कि 3 फरवरी को प्रत्याशी के नाम की घोषणा की जाएगी। वहीं 4 फरवरी को आजसू उम्मीदवार नामांकन करेंगे। बैठक में चंद्र प्रकाश चौधरी, डोमन सिंह मुंडा, डॉक्टर देवशरण भगत और हसन अंसारी मुख्य रूप से उपस्थित थे। अनुबंध कर्मियों के समर्थन में उतरा अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ, एक दिन किया कार्य बहिष्कार। पिछले 17 दिनों से राज्य के तमाम एएनएम और जीएनएम राजभवन के सामने धरना पर बैठे हैं। इनमें से 21 अनुबंध कर्मी 10 दिनों से आमरण अनशन कर रहे हैं। गुरुवार को अनुबंध कर्मियों का झारखंड राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने भी समर्थन किया। एनएचएम कर्मियों के मांगों के समर्थन में नियमित कर्मियों ने भी एक दिन कार्य बहिष्कार किया। इस कारण पूरे राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था ठप रही। महासंघ के महामंत्री ने मांग की है कि सभी स्वास्थ्य क्षेत्र से जुड़े अनुबंध कर्मियों को नियमित किया जाए, क्योंकि सरकार इसी वादे के साथ सत्ता में आई थी। वहीं प्रदर्शनकारियों का कहना है कि जब तक उन्हें नियमित नहीं किया जाएगा तब तक वह धरना पर बने रहेंगे।
जेपीएससी सचिव नौशार अहमद सहित चार आईएएस अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग। झारखंड सरकार ने चार आईएएस अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की है। इसके तहत श्रम नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के विशेष सचिव कमलेश्वर प्रसाद सिंह को स्थानांतरित करते हुए झारखंड राज्य कृषि विपणन परिषद का प्रबंध निदेशक बनाया गया है। वहीं झारखंड लोक सेवा आयोग के सचिव नौशार अहमद को स्थानांतरित करते हुए बागवानी का डायरेक्टर बनाया गया है। इसके अलावा झारखंड औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकार के क्षेत्रीय निदेशक अजय कुमार सिंह को पशुपालन डायरेक्टर बनाया गया है। वहीं स्वास्थ्य, चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के संयुक्त सचिव चंदन कुमार को स्थानांतरित करते हुए कृषि डायरेक्टर बनाया गया है। इस संबंध में कार्मिक, प्रशासनिक सुधार तथा राज्य भाषा विभाग ने अधिसूचना जारी की है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के सामने प्रदर्शन, अनुपस्थित अभ्यर्थियों को दोबारा मौका देने का विरोध। झारखंड में 2016 से चल रहे हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति सरकार के लिए गले की हड्डी बन गई है। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को 15 मार्च तक नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कर लेनी है। इन सब के बीच झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा 25 जनवरी को पूर्व में दो बार काउंसलिंग के दौरान अनुपस्थित रहे अभ्यर्थियों को एक बार फिर मौका दिए जाने के निर्णय का विरोध शुरू हो गया है। इसको लेकर रांची में प्रदर्शन कर रहे अभ्यर्थियों ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के सामने प्रदर्शन किया। जेएसएससी के इस निर्णय के विरोध में परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों ने आयोग के कार्यालय का घेराव किया। राज्य के विभिन्न जिलों से आए सैकड़ों अभ्यर्थियों ने जेएसएससी पर इस नियुक्ति में गड़बड़ी करने की आशंका जताते हुए पूर्व में काउंसलिंग के दौरान अनुपस्थित रहे अभ्यर्थियों को मौका नहीं देने की मांग कर रहे थे। बूढ़ा पहाड़ में नक्सलियों का मिला अत्याधुनिक हथियार, गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस को मिली सफलता। छत्तीसगढ़, गढ़वा और लातेहार जिले के क्षेत्र में फैले बूढ़ा पहाड़ पर पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस को नक्सली अभियान में चार अत्याधुनिक हथियार बरामद हुए हैं, जिसमें पाँच दशमलव छप्पन एम एम का एक एलएमजी, दो एक्सएलआर और पाँच दशमलव छप्पन एम एम का एक इंसास राइफल शामिल हैं, जबकि एलएमजी का चार मैगजीन, इंसास राइफल का तीन मैगजीन, एसएलआर का छह मैगजीन, चार विस्फोटक और 470 गोली बरामद हुआ है। पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन को गुप्त सूचना मिली थी कि नक्सलियों ने बूढ़ा पहाड़ के जोंक पानी के जंगल में कई हथियार और अन्य सामान छिपाकर रखा है। इसी सूचना पर कोबरा 209 और जिला पुलिस की संयुक्त छापेमारी में हथियार और गोली समेत कई पिट्ठू बैग बरामद किया है। सुरक्षा बलों द्वारा बूढ़ा पहाड़ पर अभियान लगातार जारी है।
बाइक सवार युवकों को 200 मीटर घसीट ले गया ट्रेलर, दो की मौत, एक की हालत गंभीर, छत विछत हुआ शव। रांची के अनगढ़ा के गोंदली पोखर के पास बुधवार रात 11 बजे अज्ञात ट्रेलर ने एक ही बाइक पर सवार तीन लोगों को कुचल दिया। इस दुर्घटना में दो की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं एक गंभीर रूप से घायल हो गया। मृतकों की पहचान आकाश कुमार महतो और क्रिस मुंडा के रूप में हुई है। दोनों अनगढ़ा के मासू के रहने वाले हैं। वहीं गंभीर रूप से घायल रुपेश कुमार मुंडा खिलगांव के कांदी टोला का रहने वाला है। उसका इलाज अभी रिम्स में चल रहा है। दुर्घटना में दोनों युवकों के शव छत विछत हो गए थे, जबकि बाइक टूटकर कई हिस्सों में बढ़ गई। पुलिस के हाथ लगा बाबूलाल मरांडी के बेटे का हत्यारा, चिलखारी नरसंहार का नामजद नक्सली बिहार से गिरफ्तार। चिलखारी नरसंहार का नामजद नक्सली कोल्हा यादव पंद्रह साल बाद पुलिस के हाथ लगा है और एसएसबी की टीम ने उसे चरका पत्थर थाना क्षेत्र अंतर्गत बिशनपुर गांव से उसे गिरफ्तार किया है। गुप्त सूचना के आधार पर चरका पत्थर एसएसबी सोलहवीं वाहिनी सी समवाय के अलावे चरका पत्थर और भेलवा घाटी थाना के पुलिस के द्वारा अभियान चलाया गया तथा नक्सली कोल्हा यादव के घर पर छापेमारी कर उसे गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद पुलिस उसे चरका पत्थर थाना से भेलवा घाटी थाना ले गई, जहां पूछताछ के बाद उसे जेल भेज दिया गया। 26 अक्टूबर 2007 की रात भाकपा माओवादी ने गिरिडीह के चिलखारी फुटबॉल मैदान में 20 लोगों को गोली मारकर हत्या कर दी थी। इसमें झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी के पुत्र अनूप मरांडी भी शामिल थे। बीएड प्रवेश परीक्षा 23 अप्रैल को इस दिन से करे आवेदन। झारखंड के सरकारी और निजी बीएड संस्थानों में संचालित बीएड पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 23 अप्रैल को आयोजित की जाएगी। जेसीई सीईबी बोर्ड ने इस परीक्षा को लेकर विस्तृत सूचना जारी कर दी है। परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन 10 फरवरी से शुरू किया जा रहा है, जो 10 मार्च तक भरे जाएंगे। ऑनलाइन प्रवेश पत्र परिषद की वेबसाइट पर परीक्षा से चार दिन पूर्व डाउनलोड किया जा सकेगा। परीक्षा रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो, दुमका एवं पलामू जिला मुख्यालय स्थित विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर होगी। यह परीक्षा ओमार आधारित होगी। रघुवर दास ने दी हेमंत सोरेन को चुनौती, कहा कल से लागू करे 1932 का कानून। खतियान जोहार को बताया सीएम का ढोंग। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा को ढोंग बताते हुए कहा है कि मैं हेमंत सरकार को चुनौती देता हूं कि वह कल से 1932 का खतियान आधारित स्थानीयता लागू करके दिखाए। बहुमत की सरकार है, किसने रोका है? संविधान में राज्य सरकार को कानून बनाने का अधिकार है, आप केंद्र सरकार को विधेयक क्यों भेज रहे हैं? भालूबासा स्थित आशीष किशोर संघ में गुरुवार को संवाददाता सम्मेलन में रघुवर दास ने कहा है कि मेरी सरकार ने उन्नीस सौ पचासी के कटअप डेट पर स्थानीयता नीति लागू की थी। हमने एक लाख नौकरी भी दी, जबकि हेमंत सरकार में तीन वर्ष में मात्र तीन सौ सत्तावन नौकरी मिली। उन्होंने कहा है कि जोहार यात्रा से मुख्यमंत्री झारखंड के सभी लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं।
नक्सलियों ने चाईबासा में एक बार फिर बनाया सुरक्षा बलों को निशाना, आईईडी ब्लास्ट में तीन जवान घायल। पश्चिमी सिंहभूम के चाईबासा में नक्सलियों ने एक बार फिर सुरक्षा बलों को निशाना बनाते हुए आईईडी ब्लास्ट किया है। इसमें सीआरपीएफ के तीन जवान घायल हो गए हैं। ये घटना गुरुवार को जिले के अति नक्सल प्रभावित इलाका टोंटो थाना क्षेत्र में हुआ है। घायल हुए सभी जवानों को एयरलिफ्ट कर रांची लाया गया है, जिन्हें बेहतर इलाज के लिए मेडिका में भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक सभी घायल जवान सीआरपीएफ साठ बटालियन के हैं। घायल जवानों के नाम राकेश पाठक, बीडी अनल एवं पंकज यादव हैं। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार सुरक्षा बलों द्वारा अभी शीर्ष नक्सलियों की तलाश में लगातार सर्च अभियान चलाया जा रहा है। इसी सिलसिले में सुरक्षा बलों के जवान गुरुवार को सुबह ग्यारह बजे टोंटो थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाला जो है सरजाम बुरू जंगल की ओर निकले। इस दौरान तीन जवान आईईडी की चपेट में आ गए, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गए। पूजा सिंघल ईडी कोर्ट में हुए हाजिर, आठ फरवरी को होगी अगली सुनवाई। झारखंड के निलंबित आईएएस पूजा सिंघल गुरुवार को ईडी कोर्ट में हाजिर हुई। ईडी के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में अब अगली बार 8 फरवरी को उन्हें हाजिर होना है। दरअसल 6 फरवरी को पूजा सिंघल की जमानत अवधि खत्म हो रही है। ऐसे में उन्हें 6 फरवरी से पूर्व ही सरेंडर करना होगा। जानकारी के अनुसार पूजा सिंघल के साथ इसी मामले के आरोपी सीए सुमन कुमार और इंजीनियर राम विनोद सिन्हा को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कोर्ट में पेश किया गया। पूजा के साथ उनकी भी अगली पेशी के लिए 8 फरवरी की तिथि निर्धारित की गई है। धनबाद झामुमो के स्थापना दिवस समारोह में रहेंगे मुख्यमंत्री व गुरुजी भी। मथुरा महतो झारखंड मुक्ति मोर्चा में सब कुछ ठीक चल रहा है। पार्टी की एकजुटता की झलक 4 फरवरी को धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में भी दिखेगी। इस बार पार्टी का इक्यावनवां स्थापना दिवस समारोह ऐतिहासिक होने वाला है। समय में भी बदलाव किया गया है। स्थापना दिवस समारोह दोपहर 12 बजे शुरू होगा और 4 बजे समाप्त हो जाएगा। पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन, गुरुजी और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हवाई मार्ग से रांची से कार्यक्रम स्थान दोपहर बारह बज के पंद्रह मिनट पर पहुंचेंगे और तीन बज के पैंतालीस मिनट पर पुनः रांची लौट जाएंगे। सभी तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी है। यह जानकारी गुरुवार को सर्किट हाउस में आयोजित प्रेस वार्ता के दौरान टुंडी विधायक मथुरा प्रसाद महतो ने दी। सांसद खेल महोत्सव दिल्ली में केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी व पीटी उषा को सांसद संजय सेठ ने किया आमंत्रित। झारखंड की राजधानी रांची में 17, 18 और 19 फरवरी को सांसद खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। तीन दिवसीय सांसद खेल महोत्सव में अतिथि के रूप में आमंत्रित करने के लिए रांची से बीजेपी सांसद संजय सेठ ने नई दिल्ली में केंद्रीय कोयला खनन एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी से मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान सांसद श्री सेठ ने उनसे खेल महोत्सव के उद्घाटनकर्ता के रूप में शामिल होने का आग्रह किया। श्री सेठ ने राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद पीटी उषा, केंद्रीय खेल राज्य मंत्री निशीथ परमानिक और केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के राज्य मंत्री जॉन बारला से भी मुलाकात की और आमंत्रित किया। बीजेपी सांसद संजय सेठ ने बताया है कि 17, 18 और 19 फरवरी को रांची के खेलगांव में सांसद खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। उनका प्रयास है कि यह महोत्सव रांची के इतिहास में भव्य और ऐतिहासिक हो। उन्हें भरोसा है कि रांची लोकसभा क्षेत्र की जनता के सहयोग से यह महोत्सव ऐतिहासिक होगा। बदमाशों ने लाइब्रेरी में देर रात फेंका बम, अंदर पढ़ रहे थे छात्र, मची अफरा तफरी। बिहार की राजधानी से बमबारी की घटना सामने आई है। यहां कुछ उपद्रवियों ने लाइब्रेरी में बम फेंक दिया। मामला बुधवार देर रात करीब दो बज के तीस मिनट की है। जिस वक्त यह घटना हुई, लाइब्रेरी में कुछ छात्र पढ़ रहे थे। बम फटने पर वहां भगदड़ जैसा माहौल हो गया। हर कोई इधर उधर भागने लगा। इस घटना के बाद पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। हालांकि इस घटना में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है, लेकिन लाइब्रेरी के कई सामान जरूर टूट गए हैं। वहीं स्टूडेंट्स में प्रशासन को लेकर काफी गुस्सा है। पुलिस की जांच में वारदात का एक वीडियो सामने आया है। पुलिस वीडियो के आधार पर छानबीन कर रही है। जेएमएम के झारखंड दिवस में 1932 खतियान आधारित स्थानीयता की उठी मांग, सैंतालीस राजनीतिक प्रस्ताव पारित। कोरोना काल के बाद 2 फरवरी 2023 को प्रमंडल स्तर पर उपराजधानी दुमका में झारखंड मुक्ति मोर्चा का चौवालीसवां झारखंड दिवस समारोह का आयोजन हुआ। इस मौके पर दिमोस गुरु शिबू सोरेन, मुख्यमंत्री सह झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन समेत पार्टी के कई दिग्गज नेता और कार्यकर्ता शामिल हुए। इस दौरान 1932 के खतियान आधारित स्थानीयता घोषित करने, उपराजधानी दुमका में हाईकोर्ट की खंडपीठ स्थापित करने समेत सैंतालीस सूत्री प्रस्ताव पारित कर सरकार की कार्यसूची में प्राथमिकता में शामिल करने की मांग की गई। रांची मेन रोड हिंसा के आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने की तैयारी, डीसी ने विभाग से मांगी अनुमति। 10 जून 2022 को रांची के मेन रोड में हुई हिंसा को लेकर जिन 11 आरोपितों का नाम दर्ज हुआ था, उनके खिलाफ अब मुकदमा चलाने की तैयारी है। दरअसल रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने इसके लिए गृह, कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग से परमिशन मांगी है। जैसे ही विभाग से अनुमति मिलती है, वैसे ही आरोपितों के खिलाफ मुकदमा चलाने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बता दें कि इस मामले की जांच सीआईडी कर रही है। हालांकि सीआईडी की तरफ से अब तक कोई ठोस पक्ष नहीं रखा गया है। वहीं यह मामला रांची के डेली मार्केट थाना में दर्ज है। सीआईडी का हुए विभाग से अनुमति मांगी है। हेमंत सरकार पर फिर बरसे जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम, कहा झारखंड गठन के 22 साल बाद भी विकास के सपने अधूरे। साहिबगंज जिला अंतर्गत बोरियो विधानसभा क्षेत्र के विधायक शाह झारखंड बचाओ मोर्चा के सुप्रीमो लोबिन हेम्ब्रम के नेतृत्व में गुरुवार को भोगनाडीह में एक दिवसीय उपवास रखा गया। एक दिवसीय उपवास कार्यक्रम में शामिल लोगों को संबोधित करते हुए विधायक ने हेमंत सरकार की नीतियों पर जमकर निशाना साधा। कहा कि झारखंड गठन के 22 साल पूरे हो चुके हैं, हम लोग तेईसवें साल में प्रवेश कर गए हैं, लेकिन झारखंड ने अलग होने पर जो विकास का सपना देखा था वह अब तक अधूरा है। बोरियो विधायक ने लोगों को खतियानी जोहार, फूल जोहार से संबोधित किया। इससे पूर्व लोबिन जो है उपवास स्थल से शरबत एवं अंगूर ग्रहण कर कार्यक्रम स्थल पहुंचे, जहां उनका आदिवासी ढोल नगाड़े के साथ जोरदार स्वागत किया गया।
आज 3 फरवरी को रांची आ रहे राजद के झारखंड प्रभारी और बिहार के पूर्व मंत्री राजद के झारखंड प्रभारी जयप्रकाश नारायण यादव एवं बिहार के पूर्व मंत्री श्याम रजक 3 फरवरी को रांची आ रहे हैं। राजद कार्यालय में नेताओं के साथ बैठक करेंगे। आपको बता दें कि 12 फरवरी को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव झारखंड दौरे पर रांची आ रहे हैं। तैयारी को लेकर भी बैठक में विचार विमर्श किया जाएगा। जीवन में अधिक से अधिक ज्ञान हासिल करने की भूख बनी रहनी चाहिए। राज्यपाल जीवन में कभी भी सीखने में संकोच नहीं करे, दूसरे के श्रेष्ठ गुणों का अनुकरण करे, अच्छे मार्ग पर चले, यही एक उच्चतम और सफल विद्यार्थी के लक्षण हैं। सीखने की कभी कोई उम्र नहीं होती। जीवन में अधिक से अधिक ज्ञान हासिल करने की भूख सदैव बनी रहनी चाहिए, तभी आप लोग नई नई ऊंचाइयों को हासिल कर पाएंगे। यह बातें गुरुवार को राज्यपाल रमेश बैस ने बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में कही। कांके स्थित विश्वविद्यालय परिसर में आयोजित कार्यक्रम के दौरान उपाधि ग्रहण कर रहे सभी ग्यारह सौ उनचालीस विद्यार्थियों को शुभकामनाएं देते हुए कहा है कि विश्वविद्यालय के लिए भी यह एक विशेष दिन है, क्योंकि विद्यार्थियों की उपलब्धि में ही विश्वविद्यालय की उपलब्धि शामिल है। मनरेगा दिवस, समाज, देश एवं राज्य के विकास में महिलाओं की भागीदारी आवश्यक। राजेश्वरी बी। राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी दीदी बाड़ी योजना, बिरसा हरित ग्राम योजना से जुड़कर महिलाएं स्वावलंबी बन रही है। सरकार की सोच है कि महिलाओं की आजीविका के साधन को बढ़ाया जाए। मनरेगा के अंतर्गत चलने वाली कई योजनाओं से महिलाओं को रोजगार व स्वावलंबन का मार्ग प्रशस्त हुआ है। ये बातें मनरेगा दिवस के अवसर पर गुरुवार को मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने कही है। Ramgarh upchunav, बिके 5 नामांकन पत्र, नहीं हुआ एक भी नॉमिनेशन। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर राजनीतिक दलों ने कमर कस ली है। उपचुनाव को लेकर गुरुवार को 5 प्रत्याशियों ने नामांकन पत्र खरीदा, वहीं किसी उम्मीदवार ने नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया है। अनुमंडल कार्यालय परिसर से झापा के अधिकृत प्रत्याशी संतोष महतो ने नामांकन पत्र खरीदा। उन्होंने पत्रकारों से बात करते हुए कहा है कि मैं पार्टी का अधिकृत प्रत्याशी हूं, पार्टी यहां से पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेगी। उन्होंने कहा है कि हम युवाओं के मुद्दे को लेकर जनता के बीच जाएंगे, चुनाव शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के मुद्दे पर लड़ेंगे। संतोष महतो ने कहा है कि जिले में शिक्षा की उचित व्यवस्था नहीं होने के कारण यहां के छात्र छात्राओं को बाहर पढ़ने जाना पड़ता है। अगर रामगढ़ में ही शिक्षा की अच्छी व्यवस्था हो जाए तो छात्र छात्राओं को बाहर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।